नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ANM 9212 भर्ती में। कल मुख्यमंत्री जी से गोरखपुर में जनता दर्शन कार्यक्रम में बड़ी संख्या में बहनें पहुंच करके और कुछ बहनें मुख्यमंत्री जी को प्रत्यक्ष ज्ञापन देने के लिए गोरखपुर पहुंच रही हैं। कुछ बहनें गोरखपुर सुबह जल्दी आ जाएंगी, जो नज़दीक की बहनें हैं, जो थोड़ी दूर की बहनें हैं वे लोग थोड़ा और जल्दी नि-, निकल रही हैं। इस तरह से कई सारी बहनों के द्वारा बताया गया है कि भैया हम लोग निकल रहे हैं और उन बहनों के साथ में उनके अभिभावक भी हैं। यहाँ पर देखिए, सभी को अपनी एक नैतिक जिम्मेदारी समझनी होगी। गोरखपुर व आसपास के ज़िले की कम से कम 50, 60, 70, 80 किलोमीटर तक तो पूछना ही, सोचना ही नहीं चाहिए। ये बहुत दूरी नहीं होती है। अगर हमारे पास कोई अपना निजी साधन होता है, बाइक है, तो हम 1 घंटे, 2 घंटे, 3 घंटे में पहुँच सकते हैं। यहाँ पर आप सभी को परेशान ही क्यों होना चाहिए अगर मुख्यमंत्री जी स्वतः संज्ञान ले लेते तो। लेकिन लगातार देरी होने के कारण सुप्रीम कोर्ट में जो भी देखिए मैटर है उसको लिस्टेड करवा करके सुनवाई करा ली गई होती शासन के द्वारा। उसमें कोई भी ऐसा उसमें कारण समझ में नहीं आ पा रहा है कि जिस वजह से उसमें मैटर को लिस्टेड न करवाया गया हो या फिर माननीय आयोग की तरफ से जवाब न लगाया गया हो। 20 मार्च, 28 मार्च, अब 14 अप्रैल, 10 अप्रैल की लास्ट डेट है, जो रिटर्नेबल नोटिस है पहले वाले केस स्टेटस में आप सभी ने देखा होगा, उसके पहले पहले तक जवाब लगा देना है। जो भी है वो आगे की प्रक्रिया कोर्ट वाला वो अपना करते रहे शासन आयोग। यहाँ पर शेष बहनों को 277 में भी सभी बहनें फ्रेश में नहीं है, कुछ बहनें प्रोविजनल में भी हैं। उनकी संख्या जितनी भी हो बिल्कुल हम आपको एग्जैक्ट नहीं बता पाएंगे, लेकिन जितनी भी संख्या उनकी प्रोविजनल में हो तो ये तो मैटर सरकार फाइनल कराएंगे ही कराएंगे, आज कराएं कल कराएं, कराएंगे ही कराएंगे। लेकिन एक बार समारोह हो गया होता, उसके बाद कम से कम महीना भर निकाय चुनाव और उसके बाद फिर मई लास्ट से और मतलब पूरा जून मान लीजिए आप कोर्ट की छुट्टियां होती हैं, फिर मैटर बहुत लंबा खिंच जाएगा। केवल निकाय चुनाव भर ही नहीं है, निकाय चुनाव जैसे समाप्त होगा उसके बाद फिर मई लास्ट या उसके आगे फिर कोर्ट में सुनवाई भी नहीं हो पाएगी अगर ये मैटर फाइनल ना हो पाया तो। इसलिए कोर्ट मैटर का कोई भी यहाँ पर कारण नहीं होना चाहिए। मुख्यमंत्री आज चाहेंगे, अभी चाहेंगे, नियुक्ति पत्र वितरण समारोह करवा देंगे। 277 का बिल्कुल जो डाटा है आप सभी जानते हैं कि वो माननीय आयोग की तरफ से उ-, उसी समय 4 से 5 दिन के अंदर उसी समय कार्य करके तैयार कर लिया गया था। केवल उन्हीं बहनों के नियुक्ति पत्र अभी रोके जाएंगे, बाकी नियुक्ति पत्र किसी का रुकेगा नहीं। नियुक्ति पत्र देर से फिर आप सभी को मिलेगा। जिन बहनों का नियुक्ति पत्र रुकेगा उन बहनों के नंबर ज़्यादा होंगे, और जब आपसे कम नंबर वाले बहनों को नियुक्ति पत्र मिल जाएगा तो आपके नियुक्ति पत्र कभी नहीं रुकेंगे। इसलिए आप लोग परेशान मत होइए। बाकी हम लोग तो शुरू से प्रयास कर रहे हैं कि सभी को नियुक्ति पत्र मिल जाए, किसी भी बहन का नियुक्ति पत्र न रो-, न रोकना पड़े। लेकिन यहाँ पर इतने विवश हैं हम सभी लोग कि ये हो रहा है कि बस नियुक्ति पत्र वितरण समारोह हो जाए किसी भी तरह से। एक बार एक बार समारोह हो गया होता, प्रक्रिया प्रोसेस स्टार्ट हो गया होता तो फिर आगे Joining Letter बढ़ते रहते। अभी आप देखेंगे प्रोविजनल की डीवी में कितना लंबा समय उसमें लग रहा है, जबकि वो प्रोविजनल की डीवी जो है हफ्ता 10 दिन में भी करवाया जा सकता था, लेकिन लगभग जो है 1.5 महीने का समय उसमें लिया जा रहा है, लगभग 1.5 महीने का समय 15 मई तक चलेगा।
और अभी जो फ्रेश बहनें हैं लगभग यहाँ पर सात हज़ार बहनों को, प्लस माइनस कुछ संख्या होगी, प्लस नहीं बल्कि थोड़ी इसमें माइनस ही संख्या होगी, तो इतने बहनों को अभी भी Joining Letter बांटे जा सकते हैं। तो हमारा फिर से विशेष आग्रह है, निवेदन है, अनुरोध है कि अपना ध्यान रखते हुए, समुचित ध्यान रखते हुए अपने साथ किसी अभिभावक के साथ में अधिक से अधिक संख्या में बहनें कल के गोरखपुर जनता दर्शन कार्यक्रम में जरूर पहुँचे। और जो बहनें ट्विटर पर, जो भाई ट्विटर पर ट्वीट रीट्वीट कर पाए, आप अभी इस समय ट्वीट रीट्वीट भी करिए। और कल जनता दर्शन कार्यक्रम में सभी लोग पहले एकत्रित हो जाइए, उसके बाद उचित रणनीति के तहत किन बहनों को अंदर जाना चाहिए, हमें क्या बात रखनी है, हमें प्रमुख सचिव जी का जो लेटर है कि कोर्ट मैटर अति महत्वपूर्ण और हमें वो नियुक्ति पत्र वितरण करना है शेष को, वो लेटर दिखाते हुए मुख्यमंत्री जी ने स्वयं भी आश्वासन दिया था। अगर मुख्यमंत्री जी ऐसा बोलते हैं कि नहीं कोर्ट वाला मैटर है, तुरंत उनके आगे हाथ जोड़ लेना है कि सर कोर्ट वाला मैटर तो अभी तक नहीं फाइनल हो पाया, लेकिन शेष बहनों को तो नियुक्ति पत्र बांटे जा सकते हैं लगभग सात हज़ार, तो उन बहनों को ही नियुक्ति पत्र वितरण कराने के लिए कृपया निर्देशित करें। सभी बहनें बहुत ही मानसिक पीड़ा से गुजर रही हैं, बताया नहीं जा सकता है शब्दों में कितनी बहनें परेशान हो रही हैं। हालांकि देखिए देरी होना, बहुत देरी होना या फिर समय पर भर्ती हो रही है, देखिए बहुत तरह की हम चीज़ें अपने हिसाब से समझ सकते हैं, लेकिन सौ दिन की कार्य योजना में शामिल भर्ती एक वर्ष होने जा रहा है और क्यों आपकी भर्ती में देरी हो। और किसी भी तरह की कोई अतिरिक्त हमें कोर्ट मैटर, कोर्ट प्रकरण में नहीं पड़ना है। अभी थर्ड पार्टी बन के कुछ भी देखिए नहीं, इसके बारे में बात ही नहीं करना है, वो बिल्कुल अंतिम विकल्प होता है। लेकिन अभी सरकार को ही पैरवी कर, देखिए जवाब लगाना आयोग को है, तो हमें उनके ऊपर ही एक नैतिक दबाव बनाना है, उनसे ही हमें हाथ जोड़ करके निवेदन करना है। कुछ हम ऑडियो भी सुन रहे थे, किसी एक भैया का भी ऑडियो है, एक बहन का भी ऑडियो सुना हमने। आप सभी का प्रोत्साहन भरा ऑडियो के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद है। और जितनी भी अधिक से अधिक संख्या में बहनें हैं, कल हम संख्या आप सभी की देखना चाहते हैं गोरखपुर में, और हम केवल और केवल निवेदन करने के लिए जा रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी से बड़ी से बड़ी संख्या में, अधिक से अधिक संख्या में, ताकि मुख्यमंत्री जी को लगे कि नहीं सभी बहनें परेशान हो रही हैं, केवल दस बीस पचास बहनें नहीं बल्कि लगभग सभी बहनें परेशान हो रही हैं कि हमारी नियुक्ति पत्र हमें कब मिलेगा। बहुत सारी बहनें, बच्चे हैं उनके हैं, कहाँ पर उनका एडमिशन कराएं, बहुत तरह की चीज़ें हैं। कई बहनों ने जॉब छोड़ दी है, अपनी भरण पोषण का संकट है। अब यही बात है हमें मुख्यमंत्री जी से दस सेकंड बीस सेकंड में संक्षिप्त रूप में हमें कैसे प्रभावशाली तरीके से रखना है, इसी को लेकर के पूरी तैयारी करनी है। और सभी अपनी एक नैतिक जिम्मेदारी समझें। अगर आप पहले प्रयास न कर पाए हो, इस बार आप अपना समय, अपना कीमती समय देते हुए आप गोरखपुर जरूर आइए। बहनों से भी निवेदन है, सभी चयनित बहनों से, और साथ ही साथ उनके अभिभावकों से भी निवेदन हमारा, हम ज़रूर सफल होंगे और अप्रैल के फर्स्ट वीक तक हम सभी को ज़रूर नियुक्ति पत्र वितरण की डेट मिल जाएगी, हमें पूरा विश्वास है। बाकी मुख्यमंत्री जी के हाथ में, बाकी हम लोग ईश्वर के हाथ में छोड़ देते हैं। अपना, अपने बस की जो चीज़ें हैं वो प्रयास करना है तो हम लोग प्रयास करेंगे केवल।
जनता दर्शन कार्यक्रम छः बजे से लगता है और छः बजे के पहले लगभग पाँच बजे या पाँच बजे के पहले पहले वहाँ पहुँच जाना होता है। गोरखनाथ मंदिर परिसर में ही लगता है जनता दर्शन कार्यक्रम, तो मंदिर के परिसर में पहुँच जाना होता है पाँच बजे से पहले पहले, और सुबह छः बजे से जनता दर्शन कार्यक्रम रहेगा। तो जो भी बहनें गोरखपुर जा रही हैं, जो भी अभिभावक गोरखपुर पहुंच रहे हैं, आप लोग प्लीज़ कमेंट जरूर कर दीजिएगा। हमारा आप सभी से बार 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 विशेष रूप से बार बार निवेदन है, क्योंकि हमारे पास यही एक अंतिम मौका है। इसके बाद फिर आगे 10 अप्रैल के बाद कभी भी निकाय चुनाव की आचार संहिता लग जानी है। तो आप सभी इस मुहिम को ज़रूर सफल बनाइए। धन्यवाद।